हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू बच्चों, जैसा है प्रत्येक शाम को सात बजे कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित होती। आज आप पढ़ेंगे एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर आठवां का पार्ट नंबर तीसरा, चौथा और पाँचवा। ठीक है, इसके फर्स्ट सेकंड पार्ट आपने पिछली क्लास में पढ़ लिया है। सभी बच्चे जुड़े हो तो जल्दी से अपना नाम लिख के कमेंट करो फटाफट। अगले दस मिनट तक ये क्लास देखना, दस मिनट के अंदर आपका सारा कंफ्यूजन। क्वेश्चन स्क्रीन पर है। question number eight कह रहा find the factor of following equation, मतलब निम्नलिखित इक्वेशन के समीकरण की क्या करना है, गुणनखंड ज्ञात करना है। ठीक है, चलिए बहुत ही सिंपल सा है, हम लोग आइडेंटिटी यूज करेंगे ए क्यूब और बी क्यूब वाली। आ, पहले हम यहाँ पर को लिखेंगे, नंबर फर्स्ट सेकंड हो गया, थर्ड है ट्वेंटी सेवन माइनस का वन ट्वेंटी फाइव और फिर के बाद में दिया है वन थर्टी और टू टू फाइव ए का ये दिया है ना, बहुत ही सिंपल सा है। मैं क्वेश्चन हटा देता हूँ स्क्रीन से, आप देखो इसे। अब क्या करना है भाई, एक फार्मूला लगेगा जैसे अभी तक पीछे आप करते आए हो। बात बताओ, सत्ताईस को हम तीन का क्यूब लिख सकता हूँ कि नहीं, एक सौ पच्चीस को पाँच और ए क्यूब को ए, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं, बताओ जल्दी से, लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पर बच्चों ध्यान दीजिए आप लोग, ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब, ये एक फार्मूला होता है कि नहीं, देखे हो सर्वसमिका होती है ना, तीन A B A minus B equal A minus B का होल क्यूब। बताइए सभी बच्चे जल्दी से, ये होता है कि नहीं, हाँ या नहीं, बोलो यस, ये होता है ना। तो इसी सर्वसमिका का हम लोग इसमें क्या करेंगे, यूज करेंगे। चलिए ठीक है, सिंपल सा है। आइए, हमें क्या दिया है, ए दिया है, बी दिया, अगर ए बी दिया है तो इसी पर क्या करना है, इसको रख देना है, माइनस थ्री ए बी। ध्यान दीजिए जो इक्वेशन दिया एक प्रकार से आप ऐसे समझो हमें ये दिया है, मतलब समझ रहे हो ना, ये फार्मूला से अगर कंपेयर करें तो हमें ये दिया है जितना मैंने घेरा है, हमें सिर्फ उसके पार्ट में तोड़ के उसको देखना उस रूप में कि ऐसा दिया कि नहीं दिया, और ये निकालना है, समझ रहे हो ना। जैसे सूत्र में हम आपको ये दे दें और कहें कि ये निकालो, कर लोगे ना भाई, इसके बराबर ये होता है। तो वैसे इसको क्या करना, उसके रूप में इसको फैला के रख देना, गुणनखंड कर देना। तो हमें ए का मान और बी का मान अगर मिल गया तो हम इस फार्मूले में अगर आ जाएं तो थ्री टू ए होता है, ए का मान तीन है तो बी होता है, बी का मान पाँच है। कोष्ठक में ए माइनस बी यानी तीन माइनस पाँच ए। हो गया क्लियर। अब इसको हम लिख सकते हैं तीन माइनस पाँच ए का होल क्यूब, ये आंसर हो आपका हो गया। ये कैसे हो गया जरा समझना थोड़ा सा। आ, तीन माइनस पाँच ए कैसे हो जाएगा तो बताता हूँ। पहले आप इसे एक लाइन और बढ़ा लीजिए तब बताऊँ। भैया इसका तीन घात का मतलब क्या होता है आप जानते हो? इसको नीचे तीन माइनस पाँच ए, तीन माइनस पाँच ए आगे दिख रहा है तो तीन ए, इसको आप थ्री टाइम लिख देंगे क्योंकि क्यूब लगा। सबको समझ में आया कि नहीं बता आया ना? एक चीज़ आप देखिए, अगर इसका हम क्यूब करेंगे तो फिर से सत्ताईस आ जाएगा, पाँच ए का क्यूब करेंगे एक सौ पच्चीस ए क्यूब आ जाएगा, तीन का तीन में गुणा करेंगे तीन त्रिक का नौ, नौ का पाँच में गुणा करेंगे नौ पच्चीस पैंतालीस, पैंतालीस का तीन में गुणा करेंगे एक सौ पैंतीस ए आ जाएगा। ए इसलिए आएगा क्योंकि फाइव के साथ ए लगा। भैया जब ये माइनस एक सौ पैंतीस ए का गुणा होगा, सॉरी माइनस एक सौ पैंतीस ए नहीं, तीन त्रिका नौ पच्चीस पैंतालीस ना, माइनस पैंतालीस का गुणा जब पाँच में होगा, आप गुणा करके देख लो, पचम पच्चीस, पाँच चौका बीस, दो बाईस, तो प्लस में दो सौ पच्चीस आ जाएगा। और इसका एक ए और इसका एक ए मिलके ए का स्क्वायर हो जाएगा। देखो समझ में आया बताओ? यस। देखो समझने की कोशिश करोगे तो पक्का आएगा। बहुत से बच्चे कमेंट के पीछे पड़े हैं, बेटा देखो पढ़ लो, पढ़ लो, कमेंट के पीछे ना। अगर कमेंट के पीछे पड़े रहोगे तो पढ़ाई नहीं होगी। क्लास के बाद में कमेंट करना, ऑल डाउट क्लियर होगा। चलिए ठीक है, इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसको लिखना नहीं था नीचे, मैं सिर्फ समझाने के लिए, बाकी कुछ सोल्यूशन ऊपर जो है आपको कोशिश ये करना है कि फर्स्ट और सेकंड जो पद दिया होगा उनके क्यूब के रूप में बना लेना है और उन्हें इस फार्मूले के अकॉर्डिंग रख देना है। इसका अगला पार्ट आप देख लीजिए, स्क्रीन पर मैं आपको दिखा देता हूँ भाई। फिर कह रहा है कि चौंसठ है ना ए का क्यूब, देख लो इसको भी, four number part sixty four A का क्यूब। स्क्रीन पे क्वेश्चन आपको दिख रहा है, आप इसका फोर नंबर पार्ट ध्यान से देखिए पर आपके है, बहुत गौर से पढ़िए क्या लिखा है। कह रहा है कि सिक्सटी फोर ए का cube minus twenty seven B का cube minus one forty four A square B और plus one hundred eight A B का स्क्वायर। क्वेश्चन स्क्रीन से हटा रहा हूँ, आइए। सिक्सटी फोर ए का क्यूब को हम लिख सकते हैं बच्चा चार ए का क्यूब।
बताइए लिख सकते हैं कि नहीं? सभी कमेंट करके बताइए भाई। सिक्सटी फोर को हम फोर लिख सकते हैं कि नहीं? ये सिक्सटी फोर को हम फोर का क्यूब लिख सकता हूँ कि नहीं? पढ़े हो ना बचपन में। चलो इसी तरह से सत्ताईस को हम लिख सकते हैं तीन और बी का क्यूब, बस हो गया काम खत्म। हमें ए का क्यूब मिल गया, बी का क्यूब मिल गया, ठीक है ना भाई। ये फार्मूला मैं बार बार लिखता हूँ, अभी अभी मैं लिखा था जस्ट वही सूत्र होगा, उसी के अकॉर्डिंग ए ए का क्यूब माइनस बी का cube, B A minus B और ए माइनस का होल क्यूब। इसी सर्वसमिका के अकॉर्डिंग चलना है हमें। ये इतना दिया है, इतना दिया है, इसको लाना है भाई, सीधी सी बात है। चलो यहाँ पे बराबर लगा लो बीच में, याद रखना यहाँ पे बराबर रहेगा, पे बराबर रहेगा, ठीक है। ए का मान हो गया, बी का हो गया, माइनस थ्री ए भी होता है तो माइनस थ्री ए, ए का मान यहाँ से रख लो, बी, बी का मान तीन बी और कोष्ठक में थ्री ए माइनस बी यानी फोर ए और तीन बी। क्लियर हो गया। इसके बराबर हम लिख सकते हैं भैया, जैसे ए माइनस बी होता है ना बाबू, वैसे ए इसको माने है, बी इसको माने, तो फोर ए माइनस का थ्री बी का होल क्यूब इतना लिख सकते हैं। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये हो गया आपका फाइनल आंसर। कह रहा था कि गुणनखंड कीजिए, तो तीन घात था इसलिए फाइनल में हम इसे तीन बार दिखा देंगे बस। ये फोर ए माइनस तीन बी। बात क्लियर सभी को, नो डाउट, किसी को कोई डाउट नहीं। नोट करिए, फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला पार्ट आपके सामने आ जाएगा स्क्रीन पे अभी तुरंत, इसे आप नोट करिए, बहुत जल्दी करिए। हमारी कोशिश है कम समय में ज़्यादा पढ़ सके। कमेंट के पीछे ना पड़ो, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, नाम नहीं बोलूँगा एक, क्योंकि मैं नाम बोल बोल के परेशान हो गया पिछले दो साल से, पढ़ाई नहीं हो पाती। चलो सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो, जो भी डाउट है आप कमेंट करते जाओ, बताया जाएगा, बाद में बताएंगे क्लास खत्म होने के बाद। का जो भी डाउट है आप कमेंट किए रहो। अगला क्वेश्चन दिखाओ भाई, पार्ट फोर पार्ट हो गया, इसका नेक्स्ट पार्ट पांचवा पार्ट पढ़िए, लास्ट वाला स्क्रीन पे क्वेश्चन आ गया। कह रहा है कि सत्ताईस पी का cube minus one upon two hundred sixteen minus nine upon two P का square plus one upon two P. चल भाई अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, मैं इसको हटा रहा हूँ स्क्रीन वाला, आप ठीक है ध्यान देना, थोड़ा सा समझने की करना बच्चों, ठीक है। बहुत सिंपल सा है। ट्वेंटी सेवन पी को हम लिख सकते हैं का घात तीन, बताइए लिख सकते हैं कि ट्वेंटी सेवन का? भैया हो छः का जो क्यूब होता है ना बाबू, छः छक छत्तीस छक्का दो सौ सोलह होता है, ये तुम्हें मैं याद कराया था। वन का तो वन ही होता है। इस तरह से इसे मैं लिख सकता हूँ वन अपान सिक्स।
क्यूब हम इसलिए लिखेंगे क्योंकि ये सब क्यूब में दिया है, हमें क्यूब वाला फार्मूला बनाना है। क्लियर? चलो अब हमें ए का मान मिल गया, बी का मिल गया, जैसे मैंने अभी बताया आपको सेम वैसे आप वो फार्मूला अप्लाई करोगे। ये मैं बार बार बताता हूँ, ये आपका A cube minus B minus three A B और A minus B equal A minus B का होल क्यूब। ये सर्वसमिका हम लागू करेंगे, इसमें अप्लाई करेंगे, आ जाएगा। हमें ये इतना पूरा दिया है, लाइन खींचा, ये निकालना सिंपल सा है। हमें ए का मिल गया, बी का मान मिल गया, माइनस थ्री ए भी रख दो, माइनस थ्री इन ए की जगह तीन पी, बी की जगह एक बटा छः। ठीक है, डोंट वरी। आगे आंसर, आगे क्या कहता है जरा ध्यान देना। आ, यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देना है, इसका मान कितना है, तीन पी है, ठीक है। आ, कुछ गड़बड़ होगा तो बता देना मुझे। ए माइनस बी तीन पी माइनस एक अच्छा हो गया, क्लियर। भाई जब इतना मैंने कर लिया तो बराबर ए माइनस बी का होल क्यूब होता है, ए माइनस बी का होल क्यूब होता है ना, ए की जगह पे ये है, बी की जगह पे ये है, तो हम इसे लिख सकते हैं तीन पी माइनस एक बटा छः का होल क्यूब। ये आंसर आ गया। क्योंकि हमें कह रहा था कि गुणनखंड कीजिए, इस वजह से इसे हम तीन बार लिख देंगे। भाई घात रूप में लिखा है, घात हटा देंगे बस। इसे हम फाइनल में लिख सकते हैं तीन पी माइनस एक बटा छः, तीन पी माइनस एक बटा छः और तीन, आंसर हो गया फाइनल। किसी को कोई डाउट तो बता दीजिए। कमेंट के पीछे बिल्कुल नहीं पढ़ना बेटा, जो कमेंट के पीछे पढ़ा उसका कमेंट हम बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा, क्योंकि कमेंट के पीछे पढ़ने से क्लास नहीं चल पाती, बार बार बोलता हूँ। फिलहाल बहुत से बच्चे जुड़े हैं, अच्छी बात है। आप लोग क्लास को लाइक और शेयर करिए, जितना ज़्यादा लाइक शेयर करोगे, मैंने प्रॉमिस किया है सोलह नवंबर से आपकी लाइव होगी, लेकिन कम से कम दो सौ बच्चा लाइव होना, मिनिमम दो सौ बच्चा, नहीं तो फिर हम आपको छोटी छोटी। और हाँ, अगर आप लाइव सेशन करना चाहते हैं, ऑनलाइन डायरेक्टली हमसे पढ़ना चाहते हैं, तो आप P V R study app download करें। P V R study app description में दी गई लिंक से गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, इसमें जा करके कोर्स को ज्वाइन कर लें। हम आपको लाइव पढ़ाएंगे, आपका कमेंट भी पढ़ेंगे, मज़ा भी आएगी, सब कुछ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत थैंक यू। इस तरह से वीडियो क्लास आपको मिलती रहती है हर शाम सात बजे, शाम सात बजे बिल्कुल फ्री, एकदम कुछ नहीं लगना, फूटी कौड़ी भी, लेकिन क्लास को शेयर जरूर करना अपने साथियों में। Thank you.